एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, इतने तो इनफ ही होंगे। फेस्टिव सीजन आने वाले हैं और मैंने सारी सेविंग्स को अपने पास रख लिया है ताकि मैं पार्लर जा करके अपने लिए एक अच्छा सा हाइड्रा फेशियल ले सकूं। ऐसा फेशियल जिसमें कॉस्टिंग भले ही जितनी लगे पर चेहरा शाइन करने लगे। मेरे ड्रेस ना इतनी ही ज्यादा शाइनी है और चेहरा डल लगेगा तो कितना ही खराब लगेगा, पर इतने सारे पैसे भी तो जा रहे हैं। क्या इन प्रॉब्लम से आप बचना चाहती हैं? क्या आप चाहती हैं कि आपकी स्किन आपके ड्रेस से ज्यादा शाइन करे, आपका चेहरा बिल्कुल ब्राइट एंड दिखे, साथ में ही आपकी सेविंग्स भी इन्वेस्ट ना हो? तो इस फेशियल को एक बार जरूर करिएगा। अगर आप करती हैं ना तो यकीनन आपके चेहरे पे वो हाइड्रा फेशियल वाला ग्लो तो जरूर आएगा, साथ ही चेहरे के बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व होंगे। कैसे, चलिए आगे वीडियो में बताती हूँ। Hello everyone, welcome back to Loveleen ki Duniya. सो आज मैं आपसे बताने आई हूँ कि कैसे आप फेस्टिव सीजन में ये दही का इस्तेमाल करके चेहरे पे फेशियल कर सकते हैं। चेहरे पे उतना ही शाइन पा सकते हैं जितना महंगे से महंगे प्रोडक्ट यूज करके आता है, जितना महंगे से महंगे फेशियल करके जितना ग्लो आता है आपके चेहरे पे। अगर आप पार्लर, यकीनन आप पार्लर वाली को भी जाके बता दें कि ये फेशियल जरूर अपने चेहरे पे कराइए। मुझे पता है कि वो कॉस्मेटिक्स वाले जितने भी जो होते हैं ना केमिकल वाले प्रोडक्ट, उसे आप भूल जाएंगे और इस डीआईवाई का अगर इस्तेमाल करते हैं रेगुलर वे में तो हॉनेस्टली से बताऊं ना कि आपका चेहरा आपकी ड्रेस से ज्यादा शाइन करने वाला है। मेरा फेवरेट दही इंग्रेडिएंट जो आपके चेहरे को इतना शाइनिंग बना देगा, चेहरे पे हो रहे बहुत सारे प्रॉब्लम भी सॉल्व कराएगा। चाहे आप किसी भी एज ग्रुप में क्यों ना आती हो, इस डीआईवाई का इस्तेमाल जरूर कर सकती हैं, क्योंकि ये बिल्कुल भी है, जो कहते हैं ना बिल्कुल भी नेचुरल है, जिसका हम कंजप्शन कर सकते हैं, उसका एप्लीकेशन क्यों नहीं कर सकते। तो चलिए आज बताने वाली हूँ दही फेशियल कैसे आप घर पे करने वाले। इस फेस्टिव सीजन आपकी स्किन को इतना शाइनिंग बनाएगा कि आप कहने वाली हो भाई वाह क्या बता दिया। सो, अगर चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, a very warm welcome on my channel. मेरा नाम है लवली और मेरे चैनल का नाम है Loveleen ki Duniya, जहां मैं जीरो इन्वेस्टमेंट में बताती हूँ कैसे आप अपने स्किन का, अपना हेयर का, अपने पूरे हेल्थ का केयर कर सकती हैं। तो फर्स्ट टिप्स, आज का फर्स्ट टिप है कि आप ढेर सारा वाटर पीजिए और इस फेस्टिव सीजन में कुछ भी बाहर का ज्यादा अनहेल्दी चीजें मत खाइए। सेकंड कि आप जहां पे भी जा रहे हैं, जि, जिस, जिस जगह पे भी जा रहे हैं वहां पे थोड़ा हाइजीन मेंटेन करके रखिए। और थर्ड जो बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है कि वेदर चेंज होने की वजह से हम बहुत बीमार पड़ रहे हैं, तो प्लीज स्ट्रीट फूड को फॉलो ज्यादा ना करें। अपने घर की रखी फल फ्रूट्स को खाइए ताकि आप हेल्दी फील कर सके। और चलिए आज की दही फेशियल कैसे बनाना है बताती हूँ। आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन बटन जरूर प्रेस करिएगा ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियोज मैं शेयर करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। और इस वीडियो से अगर कुछ भी एजुकेशन मिल रहा है एक लाइक जरूर करिएगा। और चलिए देखते हैं कि दही से हम कैसे घर बैठे फेशियल कर सकते हैं और अपने सेविंग्स को बचा सकते हैं।
सो, सबसे पहले आपको अपने पूरे हेयर्स को बन बना लेना है ताकि आपको फेशियल करते वक्त कोई भी प्रॉब्लम का सामना ना करना सके। कोई भी प्रॉब्लम ना आए ताकि आपकी हेयर्स में हेयर्स आने की वजह से आप थोड़ा डिस्टर्ब फील कर सकती हैं। तो मैं नहीं चाहती मेरे कोई भी यूट्यूब फैमिली को डिस्टर्ब हो। इसके बाद सबसे पहला जो हम करते हैं वो है क्लींजिंग जिसके लिए मैंने यहाँ पे कच्चा दूध यानी रॉ मिल्क का इस्तेमाल किया है। इससे अच्छा कोई क्लींजिंग है क्या? मेरे यूट्यूब फैमिली जानते हैं कि कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड्स पाए जाते हैं जो चेहरे को बहुत ज्यादा क्लीन करते हैं, चेहरे पे हो रहे Acne को ठीक करते हैं, साथ ही सॉफ्ट बनाते हैं चेहरे को, पोर से गंदगी निकालते हैं, चेहरे पे जो पोर्स में जमे हो जाते हैं ना गंदगी, उसे भी ये क्लीन करते हैं। अब आपको लाइव प्रूफ दिखा सकती हूँ क्योंकि मैंने यहाँ पे अपने स्किन पे फेस वॉश कर लिया, बट स्टिल जब मैं इसे क्लीन करूंगी मेरे स्किन से बहुत सारे जो कहते हैं ना मेकअप निकलने वाला है, क्योंकि मैंने यहाँ पे सनस्क्रीन वेयर किया हुआ था। तो आपको सबसे पहले अपने स्किन को क्लीन करना है। ये देखिए बहुत ही लाइट लेकिन निकल रहा है। तो आपको सबसे पहले कच्चे दूध से अपने स्किन को क्लीन करना है, ये हमारा फर्स्ट स्टेप है। तो हमारा स्किन जो है ना प्रॉपर क्लीन हो चुका है। पांच मिनट अपने स्किन को इसी तरीके से छोड़ दें, अपने स्किन पे इसे इसी तरीके से छोड़ दें और सेकंड स्टेप की तरफ बढ़ते हैं जो है हमारा स्क्रब। तो हमने अपने स्किन पे इसे अच्छे तरीके से पहले अप्लाई कर ले इस तरीके से और अपने स्किन पे छोड़ दे। ये अपने स्किन पे छोड़ने के बाद पांच मिनट के बाद ये जैसे ही हल्का सा जो कहते हैं ना अपने स्किन में चला जाएगा तो इसे हम नॉर्मल वाटर से वॉश आउट कर लें। सो, मैंने अपने स्किन को फाइव मिनट्स होने के बाद इसे ड्राई कर लिया है, वॉश कर लिया है। उसके बाद टैप टैप करके ड्राई कर लेंगे। लो हमारा जो फर्स्ट स्टेप था हमने कर लिया कंप्लीट। सेकेंड स्टेप में हम करने वाले हैं स्क्रब, जिसके लिए मैंने हाफ टोमेटो लिया है और इसके ऊपर डालूंगी मैं। तो सेकेंड स्टेप में मैं ले रही हूँ टोमेटो और उसके ऊपर डालने वाली हूँ थोड़ा सा चावल का आटा। यस फ्रेंड, यहाँ पे मैं राइस फ्लोर लेने वाली हूँ और इसके बाद अपने पूरे स्किन पे करने वाली हूँ स्क्रब। तो आप इस तरीके से अपने पूरे स्किन पे स्क्रब करेंगे। ये बेस्ट स्क्रब अच्छे तरीके से स्क्रब कर लेंगे। ये हमारा स्टेप सेकंड चल रहा है। आप ना अपने महंगे से महंगे फेशियल्स को भूल जाएंगे अगर आप इस फेशियल को फेस्टिव सीजन या फिर रेगुलर वे में करते हैं तो। चेहरे पे चाहे कितने भी प्रॉब्लम हो, आप कहने वाले हैं दीदी क्या बता दिया। तो आपने पूरे पल्प को इस्तेमाल करना है, अच्छे तरीके से स्क्रब करें और इसके बाद हम स्वाइप ऑफ करेंगे। तो मैं यहाँ पे देखिए पूरे अच्छे तरीके से अपने स्किन पे दे रही हूँ इसे।
टोमेटो में ना हमारे स्किन को टैन को कट करने की कैपेसिटी होती है, कालेपन को हटाता है चेहरे से, चेहरे को शाइनियर बनाता है। तो फाइनली मैंने यहाँ पे अच्छे तरीके से स्क्रब कर लिया है और इसे, इसके बाद फिर हम यहाँ पे अपने स्किन को वॉश आउट कर देंगे। ये देखिए, जहाँ पे ज़्यादा स्किन पे ज़्यादा डैमेज एरिया यहाँ पे होता है, इस साइड में होता है, नोज साइड एरिया में, तो उसे स्क्रब करके आप हटा सकते हैं। तो हमारा स्क्रब हो गया है कंप्लीट। अब हम अपनी स्किन को इस तरीके से वॉश आउट करके हटा लेंगे और उसके बाद बनाने वाले हैं। इतना ज़्यादा क्लीन हो गया है। ये दो स्टेप करने के बाद आपको लगेगा भाई वाह, इसके बाद तो मुझे कुछ करना ही नहीं है। तो पहले अपने टॉवल से ड्राई कर लीजिए चेहरे को बिल्कुल इस तरीके से। तो ये दो प्रोसेस के बाद ही आपको पता चल जाएगा कि भाई वाह कितना ज़्यादा ग्लो आ गया है अभी ही पैक में तो मैजिक होने वाला है। तो इसके लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो मैं ले रही हूँ, जैसा कि मैंने बताया था, हमारा योगर्ट यानी दही। आपको गाढ़ी दही लेनी है। देखिए मैं यहाँ पे गाढ़ी दही यूज कर रही हूँ। आपको दो चम्मच जैसा गाढ़ी दही ले लेना है। ये हमारा दही जो हमारे चेहरे पे हो रहे बहुत सारे प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। दही कैसी लेनी है? बिल्कुल मिष्टी दही आपको नहीं लेनी है, बिल्कुल भी आपको जो घर वाली दही आप ले सकते हैं, मगर आपको कोई भी फ्लेवर्ड दही नहीं यूज करनी है। इसके बाद हम इसमें ऐड करने वाले हैं, वो भी नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है जो बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है, वो है हमारा चावल का आटा यानी राइस फ्लोर। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच जैसा चावल का आटा ले रही हूँ। ये आप देखिए, दो चम्मच आपको भर करके डाल देना है। तो यहाँ क्वांटिटी मैं कम बढ़ा रही हूँ, बना रही हूँ, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसे हम अच्छी तरीके से कर लेंगे मिक्स। मिक्स करने के बाद हम थर्ड इंग्रेडिएंट जो इस पैक के लिए प्रिपेयर डालने वाले हैं वो है मेरा ऑल टाइम फेवरेट हनी। यह आपके चेहरे को रिपेयर करने का काम करता है, चेहरे पे हो रहे बहुत सारे प्रॉब्लम को ठीक करता है। चेहरे की किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो, जैसे कहते हैं ना डॉक्टर का काम होता है ठीक करने का, वैसे ही हनी का काम होता है रिपेयर करने का। तो यहाँ पे आपको थोड़ा क्वांटिटी में लेना है, बिल्कुल थोड़ा सा आपको ले लेना है, बस आपको इतना ही लेना है एंड इसे कर लेना है मिक्स। चेहरे पे जो शाइन आएगी ना, आप कहने वाले दीदी क्या ही बता दिया, थैंक यू सो मच. ये पैक लगाने के बाद आप यही कहने वाले हैं बस, और हम इसमें कुछ भी नहीं ऐड करने वाले हैं। आप चाहें तो कस्तूरी हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं चेहरे को, और अगर आपका चेहरा बहुत काला है तो, मगर मैं यहाँ पे नहीं डाल रही हूँ, आप चाहे तो ऐड कर सकते हैं। ये ये आपके बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर चाहे अपने स्किन के लिए तो डाल सकते हैं। अब इसे हम अप्लाई करेंगे अपने स्किन पर। आपको इस तरीके से अप्लाई करना है। कोई भी पैक लगाते हैं इसको इस तरीके से अप्लाई किया कीजिए ताकि वो पोर में चले जाए। हमने ऑलरेडी अपने पोर्स को बिल्कुल क्लीन कर रखा है। ये जैसे स्किन पे जा रहा है ना, वाओ। आप अपने पूरे इन्वेस्टमेंट जो आपने आपने इन्वेस्ट किया है अपने फेशियल के लिए, यकीनन अगर आप इस, इस फेशियल को करते घर पे ना, तो आपको वो पैसा आपका बिल्कुल बचने वाला है। पार्लर वाली दीदी से भी कह सकते हैं कि दीदी ये वाला फेशियल ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। ये फेशियल ही नहीं, आपके चेहरे को रिपेयर करने का भी काम करता है। तो लो, हमारा पैक लग के बिल्कुल रेडी हो चुका है, बिल्कुल लग चुका है। तो आपको इस तरीके से रखना कितना मिनट है आप सब जानते हैं। जो भी फेशियल पैक मैं बताती हूँ उसे आपको 15 से 20 मिनट रखना होता है। 15 ठीक है, 15 मिनट आप रख के इसे वॉश आउट कर लेंगे। तो चलिए मैं 15 मिनट के बाद में, तो फाइनली मेरा हो गया था 15 मिनट्स ओवर। अब मैं आपके सामने इसे हटाती हूँ। वाओ, ये तो था एक एक दिन का एक फेशियल का रिजल्ट। अगर आप इसे ऑल्टरनेट डेज पे करेंगे ना तो चेहरा बहुत शाइन होगा। आपको पर डे पे नहीं करना, अगर आप चाहे तो पर डे भी इसका इस्तेमाल कर सकती हैं अगर आपको इंस्टेंट जल्दी चाहिए तो। आई अदरवाइज आप इसे ऑल्टरनेट डेज पे ज़रूर करें। मैं डेफिनेटली कहने वाली हूँ कि बहुत कम कॉस्ट में ये जो फेशियल आप घर पे करेंगे ना, ये जो ग्लो है ना, पैसे दे के नहीं मिलने वाले आपको। तो मैं तो अपने पैसे इन्वेस्ट बिल्कुल नहीं करने वाली हूँ इस फेस्टिव सीजन। आप मैं करने वाली हूँ इसी तरीके के घर पे फेशियल, दही फेशियल जो चेहरे पे शाइन लाए। तो चलिए इसे प्रॉपर क्लीन करके आपको दिखाती हूँ, अपने चेहरे से प्रॉपर हटा के। गया है कंप्लीट। अपने स्किन को ड्राई कर ले, बिल्कुल वेट टॉवल से मैं हटा करके दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा चेहरा शाइन कर रहा है। कोई भी मेकअप नहीं है, कोई भी आप देख रहे हैं कोई भी एक्स्ट्रा ये नहीं है। और चेहरे पे जो शाइन आई है ना, जस्ट वाओ, जस्ट वाओ। अपने स्किन को पहले ड्राई कर ले, उसके बाद आपको यहाँ पे कोई भी मॉइस्चराइजर, डीआईवाई मॉइस्चराइजर मैंने बहुत सारे बता रखे हैं, आपको कोई भी मॉइस्चराइजर लेना है अपने स्किन के लिए एंड अप्लाई कर लेना है। चेहरे पे दो मिनट का मसाज ले ले। अपने कोई भी मॉइस्चराइजर आपने बना रखा, ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे बहुत सारे मॉइस्चराइजर बता रखे हैं, आपके पास जो भी आपके पास है वो मॉइस्चराइजर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप घर जो भी आप कॉस्मेटिक्स वाले मॉइस्चराइजर यूज़ करती हैं वो भी इस्तेमाल कर सकती हैं। सो, आपको अपने स्किन पे इस तरीके से अप्लाई करना है और बस हमारा फेशियल डन।
So I hope you guys कि आप समझ गए कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे एग्जीक्यूट करना है, कैसे इस्तेमाल करना है। तो इस फेस्टिव सीजन सीजन भी अगर आप अपने चेहरे को इतना ही शाइनिंग बनाना चाहते हैं तो इस डीआईवाई दही फेशियल को घर पे एक बार जरूर करिए और अपना हॉनेस्ट रिव्यू जरूर शेयर करिए। स्टेप बाय स्टेप करते हैं, अल्टरनेट डेज पे करेंगे तो बहुत ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर रेगुलर वे में सेवन डेज करिए, नेक्स्ट वीक में आप अल्टरनेट डेज पे करिए, उसके बाद आप हफ्ते में दो दिन करिए। इस तरीके से करेंगे तो भी स्किन पे बहुत शाइन आएगा। हर एज ग्रुप वाले कर सकते हैं, हर स्किन टाइप वाले कर सकते हैं, बट स्टिल मैं ये कंफर्म करना चाहती हूँ, हर वीडियो में बोलती हूँ, पैच टेस्ट जरूर लें, नेक हैंड में जरूर टेस्ट ले करने के बाद अपने स्किन पे अप्लाई करें। सो, मेरे चेहरा तो बहुत शाइन कर रहा है और मैं बिल्कुल पैसे इन्वेस्ट करके नहीं, बिल्कुल घर पे रखी चीजों का इस्तेमाल करके फेशियल कराई हूँ। तो आपका चॉइस है आपको कहाँ जाना है। एंड हाँ, मैं तो ये भी कहूंगी कि अपने फेशियल वाली दीदी को भी ये टिप जरूर बताइएगा। अपना हॉनेस्ट रिव्यूज आके जरूर शेयर करिएगा। कोई भी प्रॉब्लम है, दी ये नहीं है वो नहीं है, जरूर मुझे परेशान करिए। मुझे अच्छा लगता है आप, आप लोग जब मुझे कमेंट करते हैं तो एक लाइक जरूर करिएगा। एंड बहुत सारी बकबक के बाद अगर आपको मेरा इतना अच्छा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ढेर सारा किया कीजिए। मैं आपको सच बताऊं, आपके लाइक से मैं बहुत ज्यादा मोटिवेट होती हूँ और happy to all of you, happy festive season. ये पूरे सीजन आपके लिए बहुत अच्छा हो, होप करती हूँ और इसी तरीके से डीआईवाई का इस्तेमाल करें। चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपने बड़ों का ख्याल रखें और अपने स्किन का तो बिल्कुल ख्याल रखें। बाय।